गाइस आज की वीडियो में मैं आपको Redmi Note 9 का MIUI 12.5.4.0 stable update का कंप्लीट Charging Test दिखाने वाला हूं। और यार इसे हम कंपेयर करने वाले पुराने वाले अपडेट से जो कि था 12.5.2.0 और ये जो न्यू वाला अपडेट है ये सिर्फ दो तीन दिन पहले Redmi Note 9 में रिसीव हुआ है। अगर आपको अभी तक ये अपडेट नहीं मिला है तो यार छः सात दिन का वेट कर लो, आपको भी अपडेट इंडिया में देखने को मिल जाएगा। तो मैं आपको दिखाया तो पुराने वाले अपडेट के क्या रिजल्ट आए थे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने लिख रखा है ट्वेल्व पॉइंट फाइव पॉइंट टू पॉइंट zero के अपडेट के रिजल्ट, और आप यहाँ पे पढ़ सकते हो ये थर्टी मिनट्स में थर्टी वन परसेंट चार्ज हुआ था, सिक्सटी मिनट में fifty six percent, one hour thirty minute में सेवेंटी नाइन परसेंट और इसे कंप्लीट चार्ज होने में twelve point five point two point zero को हंड्रेड परसेंट होने में टू आवर्स और फोर्टी मिनट्स लग गए थे, जैसे कि आप देख सकते हो। और गाइस हम यहाँ पे twelve point five point four point zero के रिजल्ट्स लिखने वाले हैं और हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे। तो इसे मैं फिलहाल के लिए साइड में रख देता हूँ। और आपको सबसे पहले एक चीज बता दूं, मैं इस वाले अपडेट में ये जो टेस्ट करने वाला हूँ उसमें मैं आपको सारी चीजें बंद रखने वाला हूँ, जैसे कि वाईफाई, मोबाइल डाटा, ब्लूटूथ, यहाँ पे मैं सारी चीजें बंद रखूंगा जैसे कि आप देख सकते हो। और मेरे बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन रन नहीं करेगी, मैं सारे ऐप्स को बैकग्राउंड से हटा दूंगा। उसके बाद जाके इसका Charging Test स्टार्ट करूंगा और उसको मैं कंप्लीटली वन परसेंट से लेकर हंड्रेड परसेंट तक कंप्लीट चार्ज करने वाला हूं। जैसे कि आप देख सकते हो अभी जो हमारा डिवाइस है वो टू परसेंट है, जैसे हमारा डिवाइस वन परसेंट हो जाएगा तो मैं इसका Charging Test स्टार्ट कर दूंगा। और यार अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक जरूर से कर देना, क्योंकि यार Charging Test बनाने में तीन चार घंटे हमें लगते हैं। और यार चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से करना, क्योंकि आपको हम छोटी से छोटी अपडेट्स की वीडियो सबसे पहले हमारे चैनल पे देते हैं। तो चलिए यार बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। चार्जिंग सेटअप पूरा रेडी हो चुका है। इस साइड पे मेरे पास स्टॉप वॉच है जैसा कि आप देख सकते हो, और इसमें जो भी बैटरी है वो मैंने वन परसेंट कर दिया जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। तो बैटरी एंड परफॉर्मेंस में आप देख सकते हो इसमें सिर्फ और सिर्फ वन परसेंट बैटरी यहाँ पे रिमेनिंग है और इसे मैं इसके सप्लाइड चार्जर जो कि ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव what का चार्जर है उससे चार्ज करने वाला हूँ। तो मैं जल्दी से इसे प्लग इन कर देता हूँ। तो यार मैंने अपने चार्जर को प्लग इन कर दिया जैसे कि आप देख सकते हो, और स्टॉप वॉच को मैंने यहाँ से स्टार्ट कर दिया। स्टॉप वॉच भी स्टार्ट हो चुका है, चार्जर भी प्लग इन हो चुका है। और हम हर एक थर्टी मिनट्स में इसे देखेंगे यार थर्टी मिनट्स बाद कितना परसेंट चार्ज हुआ है, क्योंकि पुराने वाले अपडेट में थर्टी मिनट्स में थर्टी वन परसेंट चार्ज हो गया था। तब तक के लिए मैं इसके स्क्रीन को ऑफ कर देता हूँ, बैकग्राउंड से सारी ऐप को रिमूव कर देता हूँ और इसके स्क्रीन को ऑफ कर देता हूँ। तो थर्टी मिनट्स बाद आपको दिखाता हूँ कितना परसेंट चार्ज है। गाइस थर्टी मिनट्स कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम देख लेते हैं हमारा फोन कितना परसेंट चार्ज हुआ है। जैसा कि आप देख सकते हो हमारा फोन थर्टी थ्री परसेंट चार्ज हो चुका है थर्टी मिनट्स में। और गाइस जो पुराने वाले अपडेट में चार्ज हुआ था वो था थर्टी वन परसेंट, जैसे कि आप देख सकते हो ना दो परसेंट की इंप्रूवमेंट आई है इस वाले अपडेट में थर्टी मिनट्स के अंदर। तो इसके बाद हम देखेंगे सिक्सटी मिनट्स बाद हमारा फोन कितना परसेंट चार्ज होता है। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड। गाइस जैसा कि आप देख सकते हो वन आवर कंप्लीट हो चुके हैं और अब हम चेक कर लेते हैं हमारे डिवाइस कितना परसेंट चार्ज हुआ है। तो जैसा कि आप देख सकते हो सिक्सटी सेवन परसेंट चार्ज हो चुका है, वो भी वन आवर में। तो मैं आपको बता दूं पुराने वाले अपडेट में ये वन आवर में सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी सिक्स परसेंट चार्ज हुआ था। और गाइस इस वाले अपडेट में twelve point five point four point zero में ये वन आवर में गाइस सिक्सटी सेवन परसेंट चार्ज हो गया है। और मैंने आज तक बहुत सारे Redmi Note 9 में Charging Test किए हैं, पर गाइस 67% आज तक किसी भी अपडेट में चार्ज नहीं हुआ था। ये फर्स्ट टाइम ऐसे हुआ है कि यार वन आवर के अंदर ये 67% चार्ज हो गया है। तो ये काफ़ी फास्ट मुझे स्पीड लग रही है। तो देखते हैं गाइस 90 मिनट्स में कितना परसेंट चार्ज होता है। Guys one hour thirty one minutes complete हो चुके हैं और अब हम देख लेते हैं हमारा स्मार्टफोन कितना परसेंट चार्ज हुआ है। तो जैसा कि आप देख सकते हो 87% चार्ज हो चुका है हमारा डिवाइस और वन आवर थर्टी वन मिनट्स ही हुए हैं। और पिछले वाले अपडेट में वन आवर थर्टी मिनट्स के बाद हमारा डिवाइस 79% चार्ज हुआ था और इस वाले अपडेट में यहाँ पे 87% तक चार्ज हो चुका है, जो कि यार पिछले वाले अपडेट से आठ परसेंट ज़्यादा है। तो इस वाले अपडेट में चार्जिंग स्पीड मुझे यार काफी ज़्यादा फास्ट लग रही है। अब देख लेते हैं टू आवर्स के बाद हमारा डिवाइस कितना परसेंट चार्ज होता है। गाइस टू आवर्स कंप्लीट हो चुके हैं और हमारा जो डिवाइस है वो अभी 96% चार्ज है, जैसा कि आप देख सकते हो। और पिछले वाले अपडेट में गाइस टू आवर्स के बाद हमारा डिवाइस 92% चार्ज था, तो इस वाले अपडेट में गाइस फोर परसेंट की इंक्रीमेंट आई है। और अब हम देख लेते हैं गाइस हमारा डिवाइस हंड्रेड परसेंट चार्ज होने में कितना टाइम लगाता है, क्योंकि पिछले वाले अपडेट में इसने टू आवर्स और फोर्टी मिनट्स लगाए थे और मेरे हिसाब से गाइस इस बार ये काफी जल्दी चार्ज होने वाला है। तो देखते हैं यार, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड। गाइस हमारा डिवाइस फुली चार्ज हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हो, और इसे फुली चार्ज होने में लगे टू आवर्स और टेन मिनट, जो कि यार काफी कम टाइम है। इससे पुराने वाले अपडेट में इसे फुल चार्ज होने में लगे थे टू आवर्स और फोर्टी मिनट, जैसा कि आप देख सकते हो, और इस वाले अपडेट में इसे लगे टू आवर्स और टेन मिनट, जो कि यार थर्टी मिनट्स कम है पुराने वाले अपडेट से, और यार थर्टी मिनट्स मायने रखता है, आधा घंटा पूरा इसने कम लगा है फुली चार्ज होने में। और मैं बता रहा हूँ आपको, मैंने फर्स्ट टाइम ऐसा देखा है Redmi Note 9 में कि टू आवर्स और टेन मिनट के अंदर फुल चार्ज हो गया। इससे पहले आज तक मैंने बहुत सारे Redmi Note 9 के चार्जिंग टेस्ट करे, पर उसमें कभी भी ये टू आवर्स और टेन मिनट्स के अंदर कभी भी फुल चार्ज नहीं हुआ था। तो मुझे इस वाले अपडेट की चार्जिंग टेस्ट काफी ज्यादा इंप्रूव लगी है। और अगर चार्जिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूँ तो यार आपको ये वाला अपडेट जरूर से करना चाहिए अगर आपको थोड़ी बहुत फास्ट चार्जिंग स्पीड चाहिए तो। देख सकते हो फुली हंड्रेड परसेंट चार्ज है हमारा डिवाइस। और यार आगे आने वाली वीडियो में मैं इसका परफॉर्मेंस टेस्ट और गेमिंग टेस्ट और Battery Drain Test भी करने वाला हूँ एक ही वीडियो में, तो ये चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर से रखना। अगर आपको चार्जिंग टेस्ट पसंद आया होगा तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना। Thank you guys हमारी वीडियो देखने के लिए।